हेलो SAGITTARIUS, SAGITTARIUS यानी धनु राशि। नमस्ते, मैं सुरेश गौड़ स्वागत करती हूँ आपका आपके अपने ट्रिपल SSS HINDI TAROT पर। तो आज हम पास्ट, PRESENT और FUTURE की रीडिंग करेंगे जो रिसेंट पास्ट आपका अभी अभी बीता है, 72 आवर्स करंट एनर्जी और 21 DECEMBER से 28 DECEMBER तक आपका आने वाला FUTURE या रिसेंट या जो नियरेस्ट FUTURE है ये उसके लिए रीडिंग होगी। तो चलिए देखते हैं। ये एक जनरल रीडिंग है, ये सबके साथ रेजोनेट नहीं हो सकती, जिसके साथ जितनी रेजोनेट होती है प्लीज़ आप उसे एक्सेप्ट कर सकते हैं। तो चलिए देख लेते हैं यूनिवर्स जी क्या कहते हैं। यूनिवर्स जी गाइड में प्लीज़। 21 DECEMBER से 28 DECEMBER तक स्कॉर्पियो यानी सॉरी ये SAGITTARIUS यानी धनु राशि के दिन कैसे रहने वाले हैं। तो चलिए चलते हैं, देखते हैं आपका ये पास्ट जो अभी अभी बीता है, PRESENT, FUTURE और GUIDANCE। एस ऑफ स्वॉर्ड्स, काफ़ी बाधाएँ, काफ़ी परेशानियाँ, काफ़ी दिक्कतों के बाद एक उम्मीद की किरण आपकी जागी है। FUTURE में जो पास्ट में जो अभी अभी आपका बीता है, तो आ, आपको अब जो आपका फ्यूचर पास्ट बीता है, जो रिसेंट पास्ट है, वो काफ़ी सुख देने वाला हुआ है, काफ़ी अपॉर्चुनिटी आपको मिली है। अगर समय रहते आपने उसको एक्सेप्ट किया है, नई बिगनिंग, नई शुरुआत की है, तो आगे जाकर इन द FUTURE ये बहुत अच्छे रिटर्न्स आपको दे सकता है या देने वाला है। तो जो परेशानियाँ, जो बाधाएँ, जो परिश्रम, जो मेहनत, जो दुख तकलीफ आपने पास्ट में बिताए थे, लेकिन जो रिसेंट पास्ट आपका बी-, बीता है उसमें आपको अपॉर्चुनिटी मिली है, उसमें सक्सेस मिली है और समय रहते जिसने भी एक्सेप्ट किया है उसको इसका रिजल्ट ज़रूर मिला होगा। और आगे हम इसमें देखेंगे कि इसमें PRESENT और पास्ट एनर्जी, FUTURE की एनर्जी कैसी रहने वाली है, उनके दिन कैसे रहने वाले हैं। जिन्होंने इसको एक्सेप्ट किया है उनके लिए ये काफ़ी फलदायक है, आगे जाकर काफ़ी रिटर्न्स ये देने वाला है, वाला है, खुशी देने वाला है। और जिन्होंने एक्सेप्ट नहीं किया है उनको आगे परिश्रम, मेहनत करने की ज़रूरत है। इन द FUTURE ये भी आपको काफ़ी अच्छा रिटर्न्स दे सकता है। अगर आप अब भी कोशिश कर लेते हैं, अब भी मेहनत कर लेते हैं, तो इन द FUTURE आपको भी काफ़ी अच्छे रिटर्न्स मिल सकते हैं।
एट ऑफ पेंटिकल्स, ये PRESENT एनर्जी के लिए आया है। तो जितना आप मेहनत करेंगे, जितनी आप कोशिश करेंगे, जितना आप एफर्ट लगाएँगे, उतना ही आपको इसका फल मिलेगा। आप कहीं ना कहीं पैसा इकट्ठा करने में लगे हैं, आप काफ़ी स्टेबल होते नज़र आ रहे हैं, काफ़ी पैसा, पैसा जमा करने वाले हैं। तो आप जितना मेहनत करते हैं उतना ही फल आपको मिलता है, ना तो कम मिलता है ना ज़्यादा मिलता है। और आप स्टेबल होने में, पैसा कमाने में काफ़ी बिलीव करते हैं। अगर आप बहुत ऊँचे पद पर, बहुत ऊँचे रैंक पर भी पहुँच जाते हैं तो भी आप किसी पर इतना जल्दी अप, अपना काम नहीं थोपते, अपना काम नहीं छोड़ देते। फिर भी आप अपने हाथों से, अपनी मेहनत से अपने काम को करने में बिलीव करते हैं और अपने हाथों से पैसा बनाते हैं। तो मेहनत करते रहिए, एफर्ट लगाते रहिए, कोशिश करते रहिए। जितनी मेहनत करेंगे, जितनी एफर्ट लगाएँगे, कोशिश करेंगे, उसी हिसाब से आपको यूनिवर्स ही ब्लेसिंग्स दे रहे हैं, आपका साथ दे रहे हैं। आपको पैसा मिलेगा, स्टेबिलिटी मिलेगी, नेम और फेम मिलेगा, आप हर चीज़ में कामयाब होंगे। आप खूब पैसा इसमें कमा कमा रहे हैं, कमाने वाले हैं। इन द FUTURE काफ़ी अच्छे रिटर्न्स आपको इसमें मिल सकते हैं। ये <clears throat> FUTURE के लिए आया है। तो सेवन ऑफ वॉन्ड्स, अडिग रहने के लिए इसमें लग रहा है कि जो बाधाएँ, जो परेशानियाँ आपको परेशान कर रही हैं, उसमें आपको अडिग रहने की ज़रूरत है। अड़े रहिए, खड़े रहिए, रुके रहिए, मेहनत करते रहिए, एफर्ट लगाते रहिए, कोशिश करते रहिए, अपने काम को बिल्कुल मत छोड़िए। अगर आप ऐसा करते हैं तो इन द FUTURE आप काफ़ी अच्छे रिटर्न्स आपको मिल सकते हैं। हो सकता है कि अपनी पोजीशन पाने के लिए आपको थोड़ा सा किसी के साथ अपना हक पाने के लिए लड़ाई झगड़ा भी करना पड़े। तो बिना लड़ाई झगड़ा किए अगर काम चलता है तो बिना लड़ाई झगड़ा किए मेल जोल करके, बातचीत करके समझौता कीजिए, क्योंकि अपना हक पाने के लिए बोलने की ज़रूरत है, आप खड़े रहने की ज़रूरत है, अडिग रहने की ज़रूरत है। अगर आप यहाँ मेहनत नहीं करेंगे, एफर्ट नहीं लगाएँगे, हिम्मत हार गए तो बने बनाए काम को आप खो सकते हैं, उससे आपको हाथ धोना पड़ सकता है। अगर आप FUTURE को अच्छा बना बनाना चाहते हैं तो आपको FUTURE में खड़े रहने की ज़रूरत होगी। तो अपना आने वाले FUTURE को अच्छा बनाने के लिए FUTURE में आपको स्टैंड लेने की ज़रूरत है, खड़े रहने की ज़रूरत है, एफर्ट लगाने की ज़रूरत है, कोशिश करने की, मेहनत करने की आपको ज़रूरत है। गिव अप मत कीजिए, स्टैंड लीजिए, खड़े रहिए। अगर आपको थोड़ा बहुत अपना हक लेने के लिए लड़ना पड़े आ, तो उस उससे भी आप पीछे मत हटिए, क्योंकि कई बार होता है कि अपना हक लेने के लिए आपको बोलने की ज़रूरत पड़ती है। तो तभी आपको अपना हक मिलेगा जब आप अड़े रहेंगे, डटे रहेंगे, मेहनत करेंगे, परिश्रम करेंगे। तो और आपके को उसके रिजल्ट भी काफ़ी अच्छे मिलेंगे, पॉजिटिव मिलेंगे, सक्सेस होंगे आप। आप खूब नेम और फेम कमा कमाएँगे, लेकिन आपको डटे रहने की ज़रूरत है। गिव अप मत कीजिए और लगे रहिए, चलते रहिए, मेहनत करते रहिए। नाइन ऑफ कप्स, ये नाइन ऑफ कप्स आपके आपके GUIDANCE के लिए आया है। तो आप काफ़ी खुश दिखाई दे रहे हैं, चीयर्स करते दिखाई दे रहे हैं। तो आपको ज़्यादा ड्रिंक नहीं करना है, चाहे कोई भी ड्रिंकिंग आपके लिए हानिदायक हो हानिकारक हो सकती है। कोई भी ड्रिंक्स आपको नुकसान पहुंचा सकती है, चाहे वो पानी है, चाहे वो अल्कोहल है, है दारू है, बीड़ी है, सिगरेट है, किसी भी चीज़ की अति आपको आगे इन नुकसान पहुंचा सकती है। अगर आप अपने आप को खुश रखना चाहते हैं तो अगर आप लोगों को खुश करना चाहते हैं, अपने परिवार को खुश खुशी देना चाहते हैं, तो आपको इन चीज़ों से परहेज करने की ज़रूरत है। आपको अपने आप को अपने आप को खुश रखने के लिए ज़्यादा किसी भी ड्रिंक का ज़्यादा इस्तेमाल मत कीजिए, उनका सेवन मत कीजिए और अपने आप को खुश बनाइए, हैप्पी बनाइए। ये फुलफिलमेंट का कार्ड है, खुशी का कार्ड है। खूब मौज मस्ती कीजिए, एंजॉय कीजिए, अपने परिवार सबके साथ सेलिब्रेशन कीजिए। बस वही है कि किसी काम को लेकर भी अति मत कीजिए। ज़्यादा अगर आप पीने का सबसे ज़्यादा आपको ध्यान देने की ज़रूरत है, क्योंकि ये कप्स के कार्ड है, इमोशंस के कार्ड है, पानी जो वाटर एलिमेंट के कार्ड हैं। अगर आज आप ज़्यादा आती कर देते हैं पीने की चीज़ों में, तो ये आपके शरीर को नुकसान दे सकता है। आप डाइजेशन इश्यूज आपको हो सकते हैं, तो उनसे बचने के लिए आपको थोड़ा सा इन पर कंट्रोल करने की ज़रूरत है। ज़्यादा शराब का सेवन मत कीजिए, ज़्यादा बीड़ी मत पीजिए, सिगरेट मत पीजिए, अल्कोहल मत पीजिए। ये जो आ, क्या ड्रिंक्स वगैरह जो जूस वगैरह कुछ भी लिक्विड चीज़ें हैं जो वो आपको ज़्यादा नहीं पीनी है, उन पर आपको ध्यान देने की ज़रूरत है। अगर आप उनको समय रहते ध्यान देते हैं तो अपनी बीमारियों से बच सकते हैं और अपनी लाइफ को अच्छा बना सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही, फिर एक नई वीडियो के साथ मिलेंगे। तब तक के लिए अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। कमेंट्स करना बिल्कुल मत भूलिए क्योंकि इस पर मेरा हक है। और और फिर क्यों, और वैसे भी ये चैनल नया है तो मुझे आपके प्यार और आशीर्वाद की और सपोर्ट्स की काफ़ी ज़रूरत है, तो वो वो मुझे देते रहिए। और फिर एक नई वीडियो के साथ मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्ते, thank you so much.